उत्तरप्रदेश की राज्ठानी लखनों का कृष्णा नगर इलाका अचानक की गोलियों की आवास से दहल उठा यहाँ एक सिपाही ने अपनी पत्नी की गोली मार कर हत्या कर दी और इसके बाद खुद पर भी गोली चला कर आत्म हत्या करने का प्रयास किया पुलिस के मुताबिक दोनों की ही मौत हो गई मिली जानकारी के अनुसार ग्रह कलेश की चलते यूपी पुलिस में सिपाही किपत पर तैनार सरवेश रावत ने ये कदम उठाया फिलहाल पुलिस इस मामले की जांच में जुटी है पत्नी है जिनका नाम है मिरा ओमर लगभगी 28-30 सल क्याज पर इनको एक गोली लगी है और जो इनके हस्बंड है जिनका नाम है सरवेश इंको भी गोली लगी है जो अपलवद सूचना है इसके हिसाब से जो सरवेश हैं इन्होंने पहले मिरा को गोली मारी और इसके बाद इन्होंने खुद को गोली मारी है। दोनों की जो बॉडी हैं इनको हॉस्पिटल तकाल जो है सुचना पाप्त होते ही लेके गए हैं वहां पे अग्रिम करवाई की जा रही है। इस पूरे प्रक्रम में सभी बिंदूों से गहनता से जाच की जा रही है। अगरिम विधित कारवाई की जा रही है। सर ये लोग सिपाही बताये जा रहा हैं कौन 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 सुचना इसमें। इसमें जो अभी तक प्राप्त सूचना है उसके हिसाब से जो सर्वेश है वो 2011 बैच का कौनस्टिवल है और जो महिला है जिनका नाम मीरा है ये पोस्ट आफिस में बाभू के पत पर कारे रहे हैं। इसमें प्रफंद विष्ट्रिया जो घर वालों के दारा सूचना दी जहीं है वो यह था कि इनका आपस में पारिवारेक विवात का एक मुकदमा भी पंजिकृत था। अर्षा बाद में जिसमें कोट के माधियम से समझाता भी हुआ ता तो क्रूमिला के ये कहा जा सकता है कि इन दोनों के वीच में जो पारिवारिक विवाद और पारिवारिक समस्याएं थी जिसकी वे से घठना हो गए है। किसकी वुई है, सर इसमेंद ही जो पत्नी है, मीरा इनकी मृत्व तुमे खोगे है और जो सर्वेश है, इनको हस्पिटल पहुँचाय गया है, और लेटेस्ट अपडेट जुए वो डॉक्टर से पता करते हैं, सर गोली कहा पर मारी है, किस तरीके से, देखे गोली कहा पर पर दोबारा कई नपने पापा बोलावाए गे हुई है लिए गे हुई है कोई बात नहीं पाइन बहुत नहीं हमार दी हम तोफ है जोप से इनके खड़ा मीरा के पास ऑबस मार दी है खुद के ओपर मार लेड़ जाए हुआ हुआते हाएं हम कही रच्छा बंदन का मीरा हमसे कही जमका लेगा नहीं जया दोड़ा है बन्हे को यहां दोड़ा कि तोड़ाया है। पूरी घतना में मिली जानकारी के मुताब एक कॉंस्टेबिल सर्वेश रावत 2011 बैच का कॉंस्टेबिल था सर्वेश और मीरा की शादी 2019 में हुई थी लेकिन एक साल बाद ही दोनों के बीच विवाद शुरू हो गया था आए दिन दोनों के बीच रडाई जगरे होते थे 2020 म मीरा ने पती सर्वेश पर दहेश प्रतार्णा का मुगदमा भी लिखाया था अलाकि बाद में दोनों का कोल्ट में समझोता हो गया था NBT Online के लिए राजठानी लखनव से अभिस सिंग्राथ और के साथ बिरो रिपोर्ट